इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ rush app ka account कैसे डिलीट करते हैं। अगर दोस्तों आप rush app ka account delete करना चाहते हैं और आपको मालूम नहीं है कि रश एप्लीकेशन का अकाउंट कैसे डिलीट करते हैं, और काफ़ी लोगों ने इस पर वीडियो भी बना रखा है और उसमें प्रॉपर तरीके से अगर आपको समझ में नहीं आ रहा था तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊँगा प्रॉपर तरीका कैसे डिलीट होता है, कितने दिन में डिलीट होता है, डिलीट करने के बाद जो मेरा पैसा है वो वापस आएगा कि नहीं आएगा, वो सारा जानकारी मैं आपको इस वीडियो के अंदर देने वाला हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक देखना। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो अपने अकाउंट को डिलीट करने के लिए आपको सबसे पहले तो क्या करना है, आपको अपने rush app को ओपन करना है, ठीक है। rush app जैसे ही ओपन कर लेते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज आ जाता है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना होता है, rush app को डिलीट करने के लिए यहाँ पर ऊपर में एक प्रोफाइल का ऑप्शन मिलेगा, जैसे कि आप देख सकते हैं इस प्रोफाइल पे आपको क्लिक करना है। अब प्रोफाइल पे आप जैसे ही क्लिक कर देते हैं आपके सामने कुछ इस तरह का पेज मिलेगा। अब दोस्तों यहाँ पर जो है आपको ऊपर में एक सपोर्ट का ऑप्शन मिलेगा, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर सपोर्ट का ऑप्शन मिल रहा होगा। अगर दोस्तों यहाँ पर नहीं मिलेगा तो आप नीचे में वॉलेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे ना तो यहाँ पर जो है आपको सपोर्ट का ऑप्शन मिल जाएगा। इस पर आप क्लिक कीजिए एंड आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाता है। अब दोस्तों यहाँ पर क्या करना है, आपको नीचे में एक ऑप्शन मिलेगा, नीचे आइएगा सबसे नीचे में अकाउंट रिलेटेड का ऑप्शन है, जैसे कि आप देख सकते हैं इस पर आपको क्लिक करना है। अकाउंट रिलेटेड पे आप जैसे ही क्लिक कर देते हैं तो अब आपके सामने इस तरह का पेज आएगा। अब आपको एक ऑप्शन मिलेगा डिलीट डीएक्टिवेट अकाउंट, ठीक है। तो यहाँ पर आपको जो है डिलीट अकाउंट पे क्लिक करना है, तो कुछ इस तरह का आपको जो है यहाँ पर ऑप्शन दे देगा। यहाँ पर जो है रश सपोर्ट का ऑप्शन दिया हुआ है, यहाँ पर बोल रहा है please write a mail to support, यहाँ पर मेल दिया हुआ है। इसके बाद बोल रहा है regarding your request to delete account post verification will take five seven working days to delete your account, ठीक है। तो यहाँ पर इसका कहने का मतलब ये है कि अगर आप अपने अकाउंट को डिलीट करना चाहते हैं तो इस वाले मेल पर आपको एक मेल करना होगा अकाउंट को डिलीट करने के लिए, ठीक है। तो मेल कौन सा करना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। इसके बाद यहाँ पर बोल रहा है कि रिक्वेस्ट आपको भेजने के लिए मेल पर जो ये मेल है उस पर रिक्वेस्ट भेजना होगा। उसके बाद दोस्तों ये जो है rush app आपके अकाउंट का वेरीफाई करेगा, चेक करेगा। इसके बाद इसको आपके अकाउंट को डिलीट करने में कम से कम पाँच से सात डेज़ लग जाएगा। तो इसके बाद जो आपका अकाउंट है वो डिलीट हो जाएगा। अकाउंट डिलीट करने से पहले कुछ बातों का ध्यान भी रख लेना है, वो भी मैं आपको बताता हूँ क्या रखना है। अगर आप अपने अकाउंट को डिलीट करते हैं ना तो आपका जो पैसा था जो आपने विड्रॉल पे लगाया था वो सब के सब जो है यहाँ पर नहीं मिलेगा, हट जाएगा, ठीक है। यानी दोस्तों वो पैसा आपका नहीं जाएगा, नहीं विड्रॉल होगा और नहीं जो पैसा है इसमें वो सारा का सारा पैसा ख़त्म हो जाएगा। तो ये चीज़ आपको याद रखना है, ठीक है। अब चलिए यहाँ पर इस मेल को कॉपी करना है। कॉपी कैसे कीजिएगा, आपको सीधा इससे स्क्रीनशॉट लेना है। थ्री फिंगर से भी ले सकते हैं इस तरीके से क्लिक करके, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। स्क्रीनशॉट लेने के बाद आपको ट्रांसलेट वाले एप्लीकेशन को ओपन करना है, ये प्ले स्टोर पे मिल जाएगा। फिर कैमरा पे क्लिक कीजिए और जो आपने फ़ोटो क्लिक किया था इस गैलरी पे क्लिक करके उस फोटो को यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए और यहाँ पर जो है उस ईमेल को क्या करना है, आपको यहाँ पर कॉपी करना है। ये रहा ईमेल, इस तरीके से यहाँ पे क्लिक करके इसको आप कॉपी कर सकते हैं। इस तरीके से क्लिक कीजिए और इसे कॉपी कर लीजिए, ठीक है। अब चलिए यहाँ से कॉपी तो हमने कर लिया है, अब यहाँ से बैक आते हैं। यहाँ पर अब आपको अपने जीमेल को ओपन करना है, ठीक है। जीमेल को ओपन करने के बाद आपके सामने इस तरह का पेज आएगा। जिस भी जीमेल से आप अकाउंट बनाए थे ना, जो भी जीमेल आपने यूज किया था उसमें, ठीक है, वहाँ पर आपको क्या करना है, आपको उस जीमेल को लॉगिन करना है। फिर आपको इस कंपोज पे क्लिक करना है। कंपोज पे क्लिक करने के बाद ऊपर में आपका जीमेल आ जाएगा यहाँ पर, ठीक है। अब दोस्तों आपको क्या करना है, टू में आपको अपना यहाँ पर जो जीमेल कॉपी किए थे ना वहाँ से उसको डायरेक्ट आपको यहाँ पर पेस्ट करना है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर हम पेस्ट करते हैं। तो rush app का ऑफिशियल मेल जैसे ही आप यहाँ पे पेस्ट करेंगे नीचे में दे देगा, इस पर आप क्लिक कीजिएगा तो ये यहाँ पर सेलेक्ट हो जाएगा। अब इसके बाद आपको सब्जेक्ट पे क्लिक करना है, ठीक है। अब यहाँ पर दो ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है सब्जेक्ट और दूसरा ऑप्शन है कंपोज ईमेल। तो अब दोनों में आपको क्या डालना है, तो सबसे पहले आपको सब्जेक्ट में क्या डालना है वो मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर आपको सब्जेक्ट में लिखना है रिक्वेस्ट फॉर अकाउंट डिलीशन, ठीक है। उसके बाद आपको नीचे में कंपोज में इतना सारा लिखना है। अगर आपको सही से नहीं दिखेगा तो मैं ऊपर कर देता हूँ, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। स्क्रीनशॉट लेने के बाद आप इसको गूगल से इसका टेक्स्ट को कॉपी कर सकते हैं या फिर खुद से लिख कर आप डाल दीजिएगा, ठीक है। इस लेकिन इससे डालने से पहले इसमें कुछ चेंजेस करना होगा, जैसे कि यहाँ पर आपका फुल नेम डालना है, जो आपके rush app में नाम है वो डालना है। इसके बाद फ़ोन नंबर लिखा हुआ है, फ़ोन नंबर में आपको जो है जो भी आपका रश एप्लीकेशन का जो है यहाँ पर अकाउंट बनाए होंगे जिस भी नंबर से वो डालना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे में अपना फुल नेम फिर से डालना है और सिंपली आपको इसे सेंड कर देना है। यहाँ पे सेंड पे क्लिक करके इसे आप यहाँ पर सेंड कर दीजिए। अब जैसे ही आप इसको सेंड कर देते हैं ना, तो यहाँ पर क्या होगा, पाँच से सात दिन के बाद जो आपका रश एप्लीकेशन का अकाउंट है वो यहाँ पर डिलीट हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर जो है डिलीट होने से पहले जो है रश एप्लीकेशन की तरफ से आपको कुछ मेल भी रिसीव होगा जिसमें कंफर्म वो कर देगा कि आपका अकाउंट डिलीट होने के लिए रेडी हो चुका है। और इस तरीके से आप अपने रश एप्लीकेशन का अकाउंट डिलीट कर सकते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर से बताना, वीडियो को लाइक करना, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।